बिहार में दो महीने दस दिन बाद फिर छियानवे हजार आठ सौ तीस कैंडिडेट्स को टीचर की नौकरी मिल रही है। बीपीएससी पास इन टीचरों में से छब्बीस हजार नौ सौ पच्चीस को सीएम Nitish kumar शनिवार को यानी कि आज पटना के Gandhi maidan में नियुक्ति पत्र देंगे। वहीं 26 जिलों में जिला मुख्यालय स्तर नियुक्ति पत्रों का वितरण किया जाएगा। Gandhi maidan में यह कार्यक्रम तीन बजे से शुरू होगा। इसमें मुख्यमंत्री Nitish kumar मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत करेंगे। कार्यक्रम में डिप्टी सीएम tejashwiyadav भी रहेंगे। सोलह जिलों के छब्बीस हजार शिक्षकों को 640 बसों से पटना लाया गया है। Gandhi maidan आने जाने वाले मार्गों पर भारी वाहनों का रूट भी डाइवर्ट रहेगा। इसके अलावा पूर्णिया, रोहतास, सहरसा, सिवान, सुपौल, सीतामढ़ी, पश्चिमी चंपारण, अररिया, बांका, भागलपुर, गया, गोपालगंज, जमुई, कैमूर, कटिहार, खगड़िया, किशनगंज, मधेपुरा, मधुबनी, मुंगेर व नवादा में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होगा, जहां जिलाधिकारी द्वारा उन्हें नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। सभी जिलों से करीब 640 बसों से शिक्षकों को पटना लाया जा रहा है। पटना, वैशाली, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, शिवहर, जमुई, लखीसराय, मुंगेर, बेगूसराय, खगड़िया, नालंदा, गया और जहानाबाद से कुल 333 बसों से Gandhi maidan तक लाया गया है। ये सभी बसें गेट नंबर आठ और दस से प्रवेश कर रही हैं और Gandhi maidan में ही लगी हुई हैं। बाकी 307 बसों को गंगा पथ पर लाया गया है और वहां से शिक्षक पैदल Gandhi maidan पहुंच रहे हैं। Gandhi maidan के गेट नंबर एक से मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों के वाहनों को प्रवेश कराया जाएगा। दोपहर बारह बजे से ही पहले आने वाले वीआईपी के वाहन ज्ञान भवन के अंदर निर्धारित पार्किंग स्थल पर पार्क हो रही है। शिक्षकों के वाहन Gandhi maidan के गेट नंबर आठ और दस से मैदान के अंदर जाएंगे और निर्धारित स्थल पर पार्क होंगे। बता दें कि बीपीएससी द्वारा दूसरे चरण में एक दशमलव बाईस लाख पदों पर प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों के लिए वैकेंसी निकली थी। इसमें चौरानवे हजार की संख्या में अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं। इसके अलावा प्रथम चरण के सप्लीमेंट्री में सफल हुए सत्ताईस सौ सत्ताईस अभ्यर्थी भी शामिल हैं। इन्हें भी Gandhi maidan में नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। साथ ही इस परीक्षा में ग्यारह हजार नियोजित शिक्षक हैं जो सफल हुए हैं, जबकि विभागीय जानकारी जो मिल रही है उसके अनुसार दस प्रतिशत यानी लगभग नौ हजार के करीब दूसरे राज्यों के भी अभ्यर्थी शामिल हैं। Gandhi maidan को चार सेक्टरों में बांटकर सुरक्षा के लिए साठ मजिस्ट्रेट के साथ सात सौ से अधिक जवानों को तैनात किया गया है। नियुक्ति पत्र लेने पैदल आने वाले शिक्षक गेट नंबर चार और पाँच से प्रवेश करेंगे। गाड़ी से आने वाले शिक्षकों की गेट नंबर दस से एंट्री हो रही है। कार्यक्रम की ड्रोन से फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी होगी। साथ ही आपको बता दें कि Gandhi maidan में प्रथम चरण के शिक्षकों की बहाली के लिए दो नवंबर को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह का आयोजन किया गया था, जिसमें मुख्यमंत्री Nitish kumar ने शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव के के पाठक को निर्देशित किया था कि जल्द से जल्द दूसरे चरण की बहाली की प्रक्रिया भी पूरी कर ली जाए।
शिक्षा विभाग ने बीपीएससी के साथ मिलकर काफी तेज गति में काम करते हुए वैकेंसी निकलने के साथ साथ एग्जाम लेने और एग्जाम के बाद रिजल्ट जारी करने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया दो महीने दस दिन में ही पूरी करा ली।